Hello guys welcome to Tip Concept और मैं आज आप सबकी रिक्वेस्ट पे लेकर आई हूँ टीसीएस एनक्यूटी का इंटरव्यू जो कि इंदौर के Office में हुआ था और ये इंटरव्यू होने वाला है प्राइम प्रोफाइल के लिए। ठीक है, मैंने लास्ट है ना आपके निंजा के लिए बनाया था, तो एज you guys said कि है ना मेरे को प्राइम चाहिए। Thanks, पहले तो एक बहुत बड़ा thanks and shout out to all the people जिनने ना पिछली वीडियो पे अपना बोलते ना सपोर्ट दिखाया and they want prime and digital experience. तो आज मैं ना आप लोगों के लिए प्राइम का एक्सपीरियंस लेकर आई हूँ। ठीक है, ये मैं मैंने है ना मेरे दोस्त ने है ना ज़रूर किया था। लाइक हम लोग का एक बोलते हैं ना टीएनपी सेक्शन एक ग्रुप बनाता है, तो वहाँ पे एक स्टूडेंट को मिला था। तो उसका था 19 जून को हुआ था। ओके, ट्वेल्व थर्टी का शिफ्ट था एंड ये इंदौर Office का एड्रेस हो गया, ये शिफ्ट हो गई। ठीक है, तो कुछ जो क्वेश्चंस पूछे गए थे आप देख सकते हो, मैं ना इसलिए मैंने डायरेक्ट स्क्रीनशॉट ही लगा दिया कि लेजिटिमेट लगना चाहिए भाई कि मैं जो भी बता रही हूँ वो जेन्युइनली किसी का इंटरव्यू एक्सपीरियंस है, मैं अपने मन से क्वेश्चंस ऐड नहीं कर रही। ओके, सो अगर हम लोग देखें यहाँ पे कि कैसे क्वेश्चंस डिवाइड हुए थे एम आर, टी आर और एच आर में, तो M R, T R, H R, M R के अनुसार अगर मैं क्वेश्चंस देखूं मैनेजेरियल राउंड पे, ठीक है, तो आपको क्वेश्चंस कैसे आए, सिचुएशन बेस्ड एक क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पे, situation based question, let me zoom. यहाँ पे आपको सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन दिख रहा है कि अगर आपके पास फाइव लीटर थ्री लीटर के ना वेसल्स हैं तो आपको फोर लीटर मेजर करना है। ये ऐसे बोलते हैं ना एक टाइप का रिडल, या आपको इमीडिएट थिंकिंग आपकी कैसी है, ठीक है, इमीडिएट रिस्पॉन्स आप कैसा दोगे, तो उसके लिए ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन है, ये मैनेजर या मैनेजेरियल राउंड में आते हैं आपके, ठीक है। और do you feel difficulty in reallocation, how to tackle them, ये भी एक मैनेजमेंट वाला क्वेश्चन हो गया। Okay, and then do you have any problems regarding different shifts offer to you, ये भी एक मैनेजमेंट रिलेटेड क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब जो कैंडिडेट था उसने स्कूल चेंज किया था टेंथ में, ठीक है, या फिर अगर आपके में ब्रेक इन सर्विस है, आपने टेंथ में स्कूल चेंज किया या फिर आपने ड्रॉप लिया है ट्वेल्थ के बाद फॉर प्रिपेयरिंग जेई, ठीक है, तो ऐसे में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपने ऐसा क्यों किया, like there must be some concrete reason जो आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। हाँ, तो टेंथ की बात हुई, अगर आपने ट्वेल्थ के बाद ड्रॉप लिया है, ओके, तब भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये वाला, ठीक है। आपके में सर्विस ब्रेक है, आप मतलब लाइक अगर वर्किंग प्रोफेशनल हो, अगर आपके बीच में सर्विस ब्रेक दिया है तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। या आप अगर ग्रेजुएट आप पिछले साल हुए थे, ठीक है, तो एक साल का आपने बोलते ना ब्रेक ले रखा है, आपने कहीं ज्वाइनिंग नहीं दी, ठीक है, अगर आप लास्ट ईयर ग्रेजुएट हो तो आपसे ये चीज़ पूछी जा सकती है। ओके, तो उसके लिए अच्छा एक कॉन्क्रीट रीजंस आप प्रिपेयर करके रखना, ठीक है।
फिर do you have any backlog, वैसे ये एचआर में आ जाता है। अब जो क्वेश्चंस है ना, ये सिचुएशन बेस्ड आपके जितने भी क्वेश्चन है, सिचुएशन बेस्ड, शिफ्ट बेस्ड, ठीक है, रीएलोकेशन बेस्ड, ये सब मैनेजर लेवल पे क्वेश्चंस आ जाते हैं। ओके, मल्टीटास्किंग से रिलेटेड, मल्टीटास्किंग से रिलेटेड, ओके, तो ये सारे आपके हो गए एमआर राउंड के लिए। ये मैं आपको प्राइम का बता रही हूँ, इसलिए आपको ज्यादा अमाउंट ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहे होंगे, क्योंकि जो प्राइम है ना उसमें आप एक्सपेक्ट, जब मेरा निंजा क्या हुआ था तो it was like thirty minutes of interview, thirty to forty minutes range किया है। तो प्राइम के लिए अगर देखा जाए तो आपका सिक्सटी मिनट्स तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि द पर्सन कुड आस्क, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, डिपेंड्स कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। फिर आ जाते हैं हम लोग आपके टेक्निकल राउंड पे। टेक्निकल राउंड में this person mentioned Java and JS, ठीक है, तो जावा और जेएस इन्हें मेंशन किया था। अब now I will tell you something जो आपको लाइक बहुत आ, बोलते हैं ना इंपॉर्टेंट लगेगा, थोड़ा सा पेशेंटफुली वीडियो को पाँच मिनट और देखना and then you will get to know कि मैं क्या बोलने वाली थी, ठीक है। इसने जावा और जेएस मेंशन किया था। जावा में आ, अच्छा, और एसक्यूएल फॉर डेटाबेस, ठीक है, my SQL, SQL for database mention किया था। सो एसक्यूएल रिलेटेड अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, चलो यहाँ पे हम लोग बाइफर्केट करते हैं, ठीक है। अपना पहला हो गया एसक्यूएल, ठीक है। एसक्यूएल से इससे क्या पूछे गए, DDL and DML, data definition language और डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज पे एक क्वेश्चन आया, ओके। फिर यूनियन यूनियन ऑल पे एक क्वेश्चन आ गया, union and union all, okay. तो अगर आपको डीडीएल डीएमएल पे उससे पूछा गया तो आपको और भी पता होना चाहिए, लाइक टीसीएल पता होना चाहिए आपको, ठीक है। मतलब सारे है ना जितने भी कमांड्स हैं एसक्यूएल के वो आने चाहिए। यूनियन यूनियन ऑल पे पूछा गया है तो आपको ज्वाइन भी पता होना चाहिए, ज्वाइन भी है ना लाइक एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ज्वाइन भी आपको आइडिया होना चाहिए, inner join, outer join, left join, ठीक है। तो ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। तो ये आपके हो गए एसक्यूएल रिलेटेड क्वेश्चन। अब आ जाते हैं जावास्क्रिप्ट से क्या पूछा गया। जावास्क्रिप्ट से एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है, होइस्टिंग पूछी गई, ओके। सो अब सेकेंड एक हम लोग अगर बाइफर्केशन करें यहाँ पे, तो let's do it for JS. Hoisting पूछी गई, ठीक। होइस्टिंग के बाद no questions on JavaScript so far, ठीक।
जावा से जावा से क्या क्वेश्चन पूछे गए इसको? Define constructor, explain the working of constructor, implement method overloading, multiple inheritance. तो मैंने जब निंजा का आपको अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो वो जरूर देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मेंशन कर दूँगी आपको, ठीक है। वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है तो उसमें आपको ज्यादा क्लैरिटी मिल पाएगी, ठीक। तो जावा पे आपको क्या पूछा गया था? कंस्ट्रक्टर पूछ लिया गया और ऊप्स के कंसेप्ट पूछे गए। ऊप्स के कॉन्सेप्ट तो आपको बाय हार्ट होने चाहिए, मतलब लाइक आपको सोचने की भी जरूरत ना पड़े उसमें उस टाइम पे, ठीक है। यहाँ पे इनहेरिटेंस एक पूछ दिया इसने, मेरे को भी इनहेरिटेंस पूछा गया था, निंजा में भी इनहेरिटेंस था, और इसमें पूछा ओवरलोडिंग, मेथड ओवरलोडिंग, ठीक है। तो पॉलीमॉर्फिज्म का कॉन्सेप्ट है बेसिकली, ये पूछ दिया गया। तो इनहेरिट मतलब लाइक तो ऊप्स से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कंस्ट्रक्टर एक एक्स्ट्रा चीज पूछी गई थी, ठीक। अब मुझे एक बात आपको बतानी ये थी जो मैंने आपको कुछ देर पहले बोला था, जेएस में उसको सिर्फ होस्टिंग होस्टिंग पे क्यों रोक दिया गया? When this in like ये पर्सनली शेयर किया था कैंडिडेट ने एक्सपीरियंस कि जब उससे होस्टिंग पूछी गई थी तो he was not aware of hoisting, जबकि जावास्क्रिप्ट का बहुत ही बेसिक कंसेप्ट होता है होस्टिंग का, ठीक है। तो अगर उसे होस्टिंग नहीं पता थी तो उसने फर्दर क्वेश्चन ही नहीं किया, टीआर ने फर्दर क्वेश्चन ही नहीं किया, ठीक। एंड इवन लाइक अगर आपने मेंशन किया है जावास्क्रिप्ट तो आपको होस्टिंग पता होना चाहिए, डीबाउंसिंग पता होना चाहिए, थ्रॉटलिंग पता होना चाहिए, डी हो गया, थ्रॉटलिंग हो गया, मेमोइजेशन हो गया, ये सारे ऐसे टॉप टर्म्स है ना, मतलब जो आपको बोले जा सकते हैं जेएस में। अगर आपको ये नहीं पता तो फिर आपने जेएस क्यों मेंशन किया? एंड सेम थिंग टीआर ने इस कैंडिडेट को बोली थी व्हेन कैंडिडेट आस्क्ड कि भाई आ, मेरा फीडबैक दो। अच्छा, ये भी एक अच्छी हैबिट होती है, लाइक आप इंटरव्यू के एंड में you can ask to all the like three panel members कि भाई फीडबैक दो, give me feedback like how I performed in interview, how I performed in interview. तो दिस इज अ वेरी बोलते ना नेसेसरी क्वेश्चन बोल सकते हो, या फिर लाइक इट्स बेटर कि आप कुछ ना पूछने से अच्छा एटलीस्ट टेक अ फीडबैक ना कि क्या इंप्रेशन uh, पड़ा तीनों पैनल मेंबर्स का, आपको उससे एक आइडिया भी मिलेगा कि आपने कैसा रिस्पॉन्ड किया। तो जब इस बंदे ने फीडबैक पूछा था तो देन टीआर ने सिर्फ एक ही चीज बोली कि अगर तुम्हें जावास्क्रिप्ट नहीं आती थी तो you should not have mentioned it in the resume. तो ऐसी सिचुएशन आप लोग के साथ हो मैं नहीं चाहती, तो इसलिए सिर्फ वही चीज मेंशन करना अपने रेज्यूमे में जिसमें आप फॉर श्योर हो कि आपको आती है। अगर आपने जेएस मेंशन किया है तो मैंने तो सिर्फ कुछ टर्म्स आपको बताए जेएस के, ठीक है। आपको फिर बहुत सारे like how to fetch, parse JSON, ये सारी चीजें भी फिर आपको कंसेप्ट डीप में जा सकता है क्योंकि आप प्राइम एंड डिजिटल के लिए अप्लाई कर रहे हो, ओके, लाइक आपको प्रोफाइल वही है, ठीक। तो just be prepared on this, ठीक है।
ये हो गया। देन एक कोड भी पूछा था पैलिंड्रोम नंबर का। अब पैलिंड्रोम नंबर का कोड आप दोनों में से अटेम्प्ट कर सकते हो, लाइक जावा से भी और जेएस से भी, ठीक है। पैलिंड्रोम का आप कर सकते हो। अगर आप पैलिंड्रोम पूछा है, ठीक है, पैलिंड्रोम पूछा है तो इसके बाद आपको और प्रैक्टिस करने के लिए आप एनाग्राम कर सकते हो, एनाग्राम, ठीक है, पैलिंड्रोम कर सकते हो, एनाग्राम कर सकते हो, रिवर्स स्ट्रिंग कर सकते हो, रिवर्स अ स्ट्रिंग, मतलब ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आप प्रिपेयर कर सकते हो। Okay, except like Fibonacci, Fibonacci तो अब लाइक बहुत कॉमन हो गया है तो आई डोंट थिंक सो पूछेगा, बट ठीक है पैलिंड्रोम पूछ सकता है तो फिबोनाची भी आ ही सकता है, we can expect anything now. So ये हो गया आपका पैलिंड्रोम वाली चीज भी हो गई। अब ये सारी चीजें कवर कर ली। अब मैंने जो लास्ट अगर आपने वीडियो देखी होगी, ठीक है, तो मैंने बोला था कि रीसेंट टॉपिक्स पे कमांड होना चाहिए आप लोग का। रिसेंट टॉपिक्स में इससे पूछा गया था जनरेटिव एआई के बारे में, तो मैंने पहले वाली वीडियो में भी बताया है कि आपको ऐसे क्वेश्चंस आएँगे। जनरेटिव एआई अभी बहुत कॉमन चल रहा है, तो जनरेटिव एआई पे क्वेश्चन आया एंड क्लाउड कंप्यूटिंग पे क्वेश्चन पूछा गया, ठीक। तो वैसे ही मैंने मेंशन कर रखे हैं और भी topics, generative AI, cloud computing, cyber security, ठीक है। तो ये बहुत ही ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं, ओके। एथिकल हैकिंग, वैसे वो बोलते हैं ना एक टाइप से साइबर सिक्योरिटी में ही आ जाता है ये टॉपिक, बट एथिकल हैकिंग, तो ये सारी चीजें आपसे पूछी जा सकती है, ओके। फिर आ जाते हैं अब एचआर पे। एचआर आपको क्या पूछेगा, ठीक है। अच्छा इसके अलावा, अच्छा ओके ओके, टीआर में आपके प्रोजेक्ट बेस्ड क्वेश्चन भी अगर आप देखोगे तो इसमें एक तो आपका गया how do you rate yourself in data management, तो ये एसक्यूएल रिलेटेड था मोस्ट मोर और लेस कि आप रेटिंग दो, तो ये रेटिंग तो आपसे वो कहीं से भी पूछ सकता है। आपको डेटाबेस मैनेजमेंट में पूछा है, रेटिंग इन डीबीएमएस पूछ दिया इसने आपसे, ये पूछ सकता था in JS in Java also, उस बेसिस पे वो फिर क्वेश्चन थ्रो करता, ठीक है। तो have a rating out of ten और five prepared in your mind. हाँ, प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो भी डिटेल्स हैं वो भी टीआर ही पूछते हैं, ओके। तो प्रोजेक्ट रिलेटेड डिटेल्स आपको क्लियर होना चाहिए, प्रोजेक्ट रिलेटेड डिटेल्स। अच्छा, जब भी आप प्रोजेक्ट को डिस्क्राइब कर रहे हो, ये मेरा एक खुद का पर्सनल ओपिनियन है, ऑलवेज डिस्क्राइब कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या था एंड कितने यूजर्स थे उसमें इन्वॉल्व, ठीक है, एंड फंक्शंस क्या थे। पहले इतने हमें, और टेक स्टैक, जब लास्ट में टेक स्टैक मेंशन किया जाता है, पहले उसका objective, users, functions and tech stack last में। ये नहीं कि स्टार्टिंग से ही बताना शुरू किया मैंने जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी बनाई, यूज करी थी या ये किया था। अरे पहले बताओ तो कि प्रोजेक्ट क्या है, ठीक है। तो दिस इज समथिंग जो आप एक्सप्लेन करोगे। एचआर की जब तक बात आ जाती है तो HR make sure that there is no active backlog, बैकलॉग है कि नहीं है, इस पे क्वेश्चन पूछा। फैमिली बैकग्राउंड पे पूछा। फैमिली बैकग्राउंड वेल आपके इंट्रोडक्शन जो आपसे बोला जाता है ना tell something about yourself तो उसी में आप इंक्लूड कर सकते हो एक शॉर्ट फैमिली बैकग्राउंड ठीक। फैमिली बैकग्राउंड के बारे में पूछा। फैमिली कंडीशंस भी पूछ सकता है, इकोनॉमिकल कंडीशन भी एक आजकल क्वेश्चन है जो आता है। तो don't like be ashamed और समथिंग, जस्ट पॉजिटिवली आंसर करना कि इकोनॉमिक कंडीशन कैसी बोले जाएँगे कि नॉर्मल मिडिल क्लास हैं, ठीक है, अपर मिडिल क्लास हैं, या फिर है ना लाइक बोलते ना ईडब्ल्यूएस है या कुछ भी है, just be make sure that you reply in a बोलते ना कॉन्फिडेंट लेवल से आप रिप्लाई करो, चाहे इकोनॉमिकल कंडीशन हो, फैमिली कंडीशन हो। वो क्यों पूछते हैं? क्योंकि स्टेबिलिटी देखने के लिए कि इनिशियल अगर पे मैं इतना ऑफर कर रहा हूँ तो बंदा सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। सो, इसलिए एचआर जज ऑन दिस पार्ट। तो ये था फुल टू आपका प्राइम का है ना एक्सपीरियंस जो कैंडिडेट ने किया था। मैंने ना सिर्फ एक्सप्लेन किया है आपको, जितना मैं रियलिटी तक बता सकती थी मैंने बताया है, ठीक है। आई विल ट्राई कि मैं आज और भी ना डिजिटल या निंजा के है ना आपको इंटरव्यूज ला के दे सकूँ, जिससे आप कल के इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर पाओ। Okay, so that's it from my side. Subscribe for more.